नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है, कौन सा फ़ोन है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पे आपका जो एड्स है वो मैं ब्लॉक करवाने वाला हूँ, यानी कि प्राइवेट डीएनएस का हम इस्तेमाल करेंगे। और प्राइवेट डीएनएस का इस्तेमाल करके जैसे कि क्रोम से या फिर नोटिफिकेशन के थ्रू या जहाँ भी आप जैसे कि आपको पॉपअप मिलता है तो उसमें जो एड्स देखने को मिलते हैं ना स्क्रीन वगैरह पे, डिस्प्ले में, कहीं भी आजू बाजू में, तो इसको आप किस तरह से ब्लॉक कर सकते हैं। ओके, वैसे आपको इसकी अगर फुल वीडियो देखनी है कि डीएनएस कैसे काम करता है, डीएनएस होता क्या है, फुल डिटेल वीडियो, तो आपको मैं अपना दूसरा चैनल रिकमेंड करता हूँ टेक नेक्स्टर, उस पर आपको ये इन्फॉर्मेशन की वीडियो मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने रेडमी के फ़ोन में आपको चले जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग का जो ऑप्शन मिलता है ना, ये देखो सेटिंग में, इस पे चले जाना है। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन मिलेगा। ये ऑटो होता है, एक चीज़ याद रखिएगा, ऑफ मत कीजिएगा, क्योंकि इससे आपकी प्रिवेसी और सिक्योरिटी जो होती है ना वो खतरे में पड़ जाती है। डीएनएस से मैटर करता है कि आपका मोबाइल का स्पीड क्या होगा, आपकी प्रिवेसी कैसी रहेगी, और ट्रैकर्स व्रैकर्स बहुत सारे लफड़े होते हैं यहाँ पे। तो आपको ये जो ऑटो दिया जाता है, आप चाहो तो प्राइवेट डीएनएस का इस्तेमाल कर सकते हो, और प्राइवेट डीएनएस गूगल की तरफ से या बहुत सारे डीएनएस हैं और डीएनएस का आप इस्तेमाल कर सकते हो। अ, कोई भी एंड्रॉयड हो आपके पास आप कर सकते हो। एंड्रॉयड नाइन पाई है तब भी आपको यहाँ पे डीएनएस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं यही वाला डीएनएस टाइप करने वाला हूँ। वैसे तो छत्तीस हज़ार डीएनएस होते हैं जिसका भी आप इस्तेमाल करना चाहते हो आप कर सकते हो, लेकिन फ़िलहाल मैं Ad block करने के लिए एक जो डीएनएस है उसका मैं इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि अभी मैं किसी मोबाइल में इस्तेमाल कर कर रहा हूँ ऑलरेडी, तो उसका जो सर्विस है मुझे थोड़ा ठीक लगा, इस वजह से मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। बाकी समय के अनुसार चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पे D N S dot at guard dot com, एक चीज़ याद रखिएगा, बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए, आपको ये डाल देना है, इसके बाद सेव कर देना है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे कांट कनेक्ट करके आया था, तो ये जो डीएनएस होता है ये इंटरनेट से कनेक्ट रहता है आपका, तो मोबाइल डेटा या वाईफाई आपका कनेक्ट रहेगा तो ये कनेक्ट हो जाएगा। अब जो नोटिफिकेशन में या फिर क्रोम रोम जब ओपन करते हो या फिर ये जो नोटिफिकेशन बार है पॉपअप में आपको एड्स देखने को नहीं मिलते हैं, और प्रिवेसी और सिक्योरिटी की भी थोड़ी सी सेफ्टी हो जाती है। जितना अच्छा डीएनएस आप सेट करोगे आपकी प्रिवेसी और सिक्योरिटी की उतनी ही अच्छी सुरक्षा होएगी। तो इसकी फुल डिटेल की वीडियो आपको रिकमेंड करता हूँ अपने दूसरे चैनल पे, चैनल पे विजिट कीजिए और, और इसके बाद देख लीजिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।